आपको थोड़ा से दो मेंट के इंदर बताऊंगा कि सेवल इंजिनरिंग में सर्वे की इंपॉर्टंस क्यूं है सर्वे को इतनी जादा इंपॉर्टंस क्यूं दी जाती है देखें आप लोगो जैसा कि पता होगा यहां पे लिखा अभी है कि दर प्लैनिंग डिशाइन अफ ओल्ड इंजिनरिंग प्रोजेट्स सच एस कंस्रॉक्ष्ट आपशुए विर्जजर टो कोई भी सेल इंजिनरिंग का प्रोजेट हम कर रहे हैं survey की importance है उसके अंदर, survey की ज़रूरत है उसके अंदर survey नहीं होगा कोई भी project नहीं बनेगा घर बनाना है नहीं बनाहोगा, building बनानाही नहीं बनाना ये dam बनाना है, foundation मेडिकरेकिक्स कुछ भी बनाना है, road बनाना है करना computer के उपर भी नहीं कर सकते जब तक आपके पास survey का सारा data नहीं होगा तो survey की इतनी ज़्यादा importance है तो survey को सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है और यह आप लोगों को सीखना पड़ेगा अगर आप survey नहीं सीखेंगे है कि सर्वे असल में है क्या सर्वे के तो यह कर दो ही तो मकसद होते हैं आप मों पहले ही बाल चुक्त को प्लैन बनाना मैप बनाना ये दो चीज़ historian मैप बन गया जब कि किसी बी चीज़ का डैम का बन गा तो डैम जाके हूं पर फीड के वर बन जाता है लेकिन उस plan को बनाने के लिए survey ज़रूरी है survey का data ज़रूरी है, point ज़रूरी है, angle ज़रूरी है सारे horizontal vertical angles, उसकी उपर की पिक सब कुछ इतना भी data हमें चाहिए होता है ज़रूरी है, पर उसको compile करना पर उस data से सारा plan और map बना के उसको actually जाके पर उसको design करना, computer के अंदर और पर actually जाके field के उपर उसको construct करना, तो यह सब कुछ होता है survey, survey नहीं होगा तो सब कुछ हो गई नहीं, तो जब तक आप पहला कदम ही नहीं लेंगे तो आगे जाके building किस तरह बनेगी, survey जो है पहला कदम है, किसी भी project का, तो इसकी importance सबसे ज़्यादा है, survey नहीं आता, software के उपर आप survey नहीं कर सकते, तो civil engineering की किसी भी field के अंदर आप नहीं चल सकते, तो यह सबसे ज़्यादा importance है survey की, civil engineering की, next video के अंदर मुलागात होती है, अल्ला आफिस.